नमस्कार दोस्तों, Nagendra YouTube TV में स्वागत है। आज हम जानेंगे सिटिंग अरेंजमेंट, बैठने की व्यवस्था से संबंधित reasoning क्वेश्चन और उनके कंसेप्ट। तो जानने के लिए वीडियो पे बने रहें। तो सिटिंग अरेंजमेंट के कंसेप्ट हम सबसे पहले देख लेते हैं। दोस्तों, यदि कुछ लोग सर्किल में बैठे हैं और यदि कहता है क्वेश्चन में कि उनका मुख केंद्र की ओर है, जैसे ये चार लोग बैठे हैं, वन टू थ्री फोर, और सभी का मुंह केंद्र की ओर है, तो इनमें हमको दायां और बायां हमेशा याद रखना है दोस्तों कि यदि केंद्र की ओर मुख है तो जहां दायां हाथ रहेगा वो उसका दायां कहलाएगा और जहां उसका बायां हाथ रहेगा वो बायां साइड कहलाएगा। जैसे इसका मुंह केंद्र की ओर है तो इसका दायां ये कहलाएगा और इसका बायां ये कहलाएगा। फोर्थ नंबर में देखिए, इसका मुंह यहाँ है तो केंद्र की ओर जब देखेगा तो दायां ये कहलाएगा और बायां ये कहलाएगा। ऐसे तीन में देखिए, यदि केंद्र की ओर बैठा है तो दायां ये कहलाएगा और बायां ये कहलाएगा। तो हमेशा जब केंद्र की ओर मुख करके बैठे हों व्यक्ति तो दायां बायां विशेष रूप से आपको ध्यान में रखना है कि उसका दायां साइड कौन सा होगा और बायां साइड कौन सा होगा। ये पहला कंसेप्ट याद रखना है दोस्तों। यदि व्यक्ति सर्किल में या गोल मेज में केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं तो दोस्तों, यदि केंद्र की ओर बैठे हैं मुख करके तो दायां ये और बायां ये कहलाएगा, और यदि बाहर की ओर मुख करके बैठे हैं तो उल्टा हो जाएगा, दायां ये कहला जाएगा और बायां ये कहला जाएगा। विशेष ध्यान रखिएगा कि केंद्र की ओर जब मुख किए हैं या केंद्र से बाहर की ओर मुख किए तो दायां बायां में फ़र्क आ जाता है। तो ये कंसेप्ट आपको क्वेश्चन सॉल्व करते समय विशेष रूप से ध्यान में देना है। अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं दोस्तों। दूसरी चीज़ आपको ये भी याद रखना है कि यदि विषम संख्या के लोग हैं, जैसे तीन हैं, पाँच हैं, सात हैं, तो हमको बैठाते समय लाइनिंग का ध्यान नहीं देना है कहीं भी।
पांच लोग, जैसे ये पांच हैं तो कहीं भी पांच बैठा सकते हैं। और इसमें कभी जब पांच व्यक्ति होते हैं तो कभी क्वेश्चन में ये नहीं पूछा जाता कि किसके सामने कौन है, क्योंकि पांच में किसके सामने कौन बैठा है ये नहीं बन पाएगा, क्योंकि पांच लोग हैं, एक एक्स्ट्रा में है तो आमना सामना नहीं बन सकता। तो जब हम चित्र में बैठाएंगे व्यक्तियों को तो आमना सामना का विशेष ध्यान नहीं रखना है। पर यदि चार लोग हों, छः लोग हों, आठ लोग हों, दस लोग हों तो हमको बैठाते समय विशेष ध्यान देना है। जैसे छः लोग हैं तो एक ये, तो एक इसके सामने ये, ठीक है, और ये दो और ये तीन और एक चार और ये पाँच। तो ये आमना सामना विशेष ध्यान देना है दोस्तों। तो बैठाते समय एकदम फिक्स दूरी पे बैठाना है, ताकि क्वेश्चन में यदि ये पूछ ले कि उसके सामने कौन बैठा है तो हम उसका जवाब दे सकें। पर ये कब पूछेगा दोस्तों, जब सम संख्या में होंगे लोग बैठे होंगे, विषम संख्या में आमना सामना नहीं पूछेगा। क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमेशा वहाँ से स्टार्ट करना है दोस्तों जहाँ से दायां और बायां शब्द आता है कि उसके दायां कौन बैठा है। बीच में क्वेश्चन स्टार्ट नहीं करना, क्वेश्चन की स्टार्टिंग हमेशा वहीं से हमको करना है, दायां और बायां से। तो सबसे पहले क्वेश्चन स्टार्ट करते समय हमको एक सर्किल बना लेना है, जैसे ये सर्किल बना लिए। अब देखिए दोस्तों, इसमें P Q R S T U V, एक दो तीन चार पाँच छः सात लोग बैठे हैं। तो सात लोग को हमको बैठा देना है सर्किल में। एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। ये सात लोग बैठा दिए हैं, केंद्र की ओर मुख किए हैं। ये केंद्र है सर्किल का, मान लीजिए। अब हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। P Q R S T U और भी केंद्र की ओर मुख किए हुए हैं, सभी का मुख केंद्र की ओर है। पहला कॉन्सेप्ट तो आपको समझ में आ गया कि सभी का मुख केंद्र की ओर है। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। पी टी और एस के बीच में है, यू क्यू और वी के बीच में है। तो अभी दोस्तों यहाँ हमको ये दोनों में हमको कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहा कि पी को हम कहाँ बैठा दें, टी एस कहाँ लिख दें और यू को कहाँ बैठा दें, क्योंकि इसमें से हमको क्वेश्चन अभी स्टार्टिंग का समझ में नहीं आया कि यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। आगे पढ़ते हैं। क्यू टी के दाएं को दूसरा है। अब देखो जहाँ से दायां शुरू हो जाता है बाएं वहीं से शुरू करते हैं। तो जो क्यू है टी के दाएं को दूसरा है, क्यू टी के दाएं के दूसरा है, मतलब यहाँ पे मान लीजिए टी है, बैठा दिए, और क्यू दायां, अब टी अंदर की ओर मुंह है तो टी का दायां से दूसरा कहाँ होगा, ये क्यू। ये मान लीजिए टी बैठा दिए और वन टू, तो क्यू जो है टी के दाएं से दूसरा है। ये कंसेप्ट क्लियर हुआ। अब, अब यहाँ से देखते हैं क्या बनता है। पी जो है टी और एस के बीच में है, अब बनने लगा, टी हमको मिल गया है और पी जो है एस और टी के बीच में है, तो यहाँ तो क्यू है तो यहाँ तो एस लिख नहीं सकते, तो एस यहाँ पे लिख देते हैं। तो जो पी और एस टी के बीच में है तो पी यहाँ पे आ जाएगा, तो एक ये बैठ गया, एस बैठ गया, पी टी। अब देखिए यू जो है क्यू और वी के बीच में है, यू क्यू और वी के बीच में है, तो यू को हम यहाँ नहीं बैठा सकते क्योंकि यहाँ टी है, तो यू भी के, तो भी यहाँ पे लिख सकते हैं और यू यहाँ, तो ये यू जो हो गया भी और क्यू के बीच में है। अब शेष कौन बचा दोस्तों, आर, तो यहाँ पे आर लिख दीजिए। अब ये हमारे सभी लोग बैठ गए हैं। अब इसमें हमको क्वेश्चन का जवाब देना है, भी का सही स्थान कौन सा होगा, पी के बाएं को दूसरा। तो देखो दोस्तों पी के बाएं से दूसरा है भी, ये भी केंद्र की ओर, पी जो है ये है केंद्र की ओर मुंह बैठा है, तो इसका बायां कौन होगा, इस साइड होगा, तो बाएं से दूसरा है क्या, तो एक दो, तो सही, ये पी के बाएं से दूसरा है, तो इसका आंसर सही होगा फर्स्ट नंबर। आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा। अब अगला क्वेश्चन हम देखेंगे। आठ कर्मचारी हैं जे के एल, अब इसमें दोस्तों आठ हैं, यदि इसमें पूछ लेता कि जे के सामने कौन बैठा है तो इसमें थोड़ा दिक्कत हो जाती है, इसलिए बैठाते समय ध्यान देना है। ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, ये पाँच है, ये छः है और ये सात है और ये आठ है। आमना सामने इसमें पता चल जाएगा दोस्तों। तो ये आठ लोग बैठा दिए हम गोल मेज पे। अब इसमें दोस्तों क्वेश्चन पढ़ते हैं। आठ कर्मचारी हैं जे के एल एम एन ओ पी और क्यू, एक गोल मेज में गिर्द बैठक करने के लिए बैठक है। अब देखो दोस्तों, जब भी कोई बैठक करने के लिए बैठते हैं तो उल्टा मुंह करके तो बैठेंगे नहीं कि बाहर की ओर मुंह करके बैठें। तो इसका मतलब है कि मीटिंग करने के लिए बैठे हैं गोल मेज में तो सबका मुख अंदर की ओर होगा क्योंकि वो मीटिंग कर रहे हैं। यदि कोई बाहर की ओर मीट, मीटिंग में कर लेगा मुंह तो कैसे बात चलेगी। तो इसका मतलब सभी का मुंह केंद्र की ओर है। अब हम क्वेश्चन बैठाते हैं। जे पी के दाएं को दूसरा है और जो पी है वो के के दाएं को तीसरा है। एम जो है ओ के बाएं को दूसरा है और ओ जो है पी और जे के बीच में बैठा है और एल और एल जो है के है या एन का पड़ोसी नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, पहला जे है पी के दाएं को दूसरा है, तो पी कहाँ पे बैठाना है हमको अभी पता नहीं है, और के के और जो पी है वो के के दाएं को तीसरा है, तो अभी इसमें हमको बैठाने के समझ में नहीं आ रही। इसमें देखते हैं क्या कुछ मिल रहा है जुगाड़। तो इसमें देखिए एम जो बोल रहा है ओ के बाएं को दूसरा है जो पी और जे के बीच में बैठा है। तो मान लीजिए ओ जो है ओ को बैठाते हैं क्योंकि ओ जो पता है पी और जे के बीच में बैठा है, पी और जे के बीच में बैठा है, तो ओ को बैठा दिए पी और जे के बीच में। मान लो यहाँ पे पी है और यहाँ पे देख लें पी जो है जे के, यहाँ पे जे पी के दाएं को दूसरा है, यहाँ से कंसेप्ट लीजिए। अब पी और जे के तो बीच में है ओ, यहाँ से कंसेप्ट आ रहा है, पर जे को कहाँ बैठ, जे यहाँ भी हो सकता है और यहाँ भी हो सकता है, या पी यहाँ हो सकता है, उल्टा भी हो सकता है, यहाँ जे हो सकता है, यहाँ पी। तो इसको क्लियर करने के लिए जे पी के दाएं को दूसरा है, तो जे पी के दाएं को दूसरा, तो ये जे जे है, अगर ये, ये पी है मान लीजिए, तो दायां पी कौन होगा, ये होगा दायां साइड, तो जो जे है दूसरा है तो ये, तो जे यहाँ पे रहेगा। ये यहाँ से पता चल रहा है हमको फर्स्ट कंसेप्ट से कि ये यहाँ से पता चल रहा है जे पी के दाएं को दूसरा है, तो पी यहाँ होगा और जे दूसरा है तो यहाँ होगा। और ओ यहाँ से पता चल रहा है कि ओ पी और जे के बीच में है। अब दो, दोस्तों तीन लोग बैठ चुके हैं, अगला बैठाने की कोशिश करते हैं।
एम ओ के बाएं को दूसरा है। अब एम बैठाते हैं, एम ओ के बाएं को दूसरा है, तो ये देखिए ओ है तो बाएं इस साइड होगा, तो बाएं का दूसरा ये एम हो गया। एम ओ के बाएं के दूसरा है, एम बैठ गया दोस्तों, इसमें ओ भी बैठ गया, पी भी बैठ गया, जे भी बैठ गया। अब इसमें बैठाते हैं दोस्तों, पी भी बैठ गया है, पी दाएं को दूसरा है, जे पी के दाएं के दूसरा है, और पी जो है वो के के दाएं के तीसरा है। पी जो है के के दाएं के तीसरा है पी। अब यहाँ मान लीजिए पी कौन सा होगा, के के दायां, तो के हमको कहाँ बैठाना पड़ेगा, पी के दाएं के दूसरा है जो के के दाएं को तीसरा है, तो यहाँ पे के बैठा देंगे दोस्तों। अब ये के के यहाँ पे बैठा देंगे दोस्तों, के के का दाएं ये होगा दोस्तों, जब ऐसा मुंह करके बैठेंगे तो के का दाएं इस साइड होगा, तो एक दो तीन, तो जो पी है वो के के दाएं की तीसरा है, ये पी है के के दाएं के तीसरा है। अब एक कंसेप्ट और बता दोस्तों, जो एल है वो के या एन का पड़ोसी नहीं है। एल है जो के का पड़ोसी भी नहीं है और किसका पड़ोसी नहीं है, एन का पड़ोसी नहीं है। एल है के का भी पड़ोसी नहीं है और एन का भी पड़ोसी नहीं है। तो अगर हम एल को यहाँ बैठा देंगे तो के का पड़ोसी हो जाता है, ठीक है। और यदि यहाँ पे, हाँ, तो यहाँ पे यदि हमने एल को यहाँ रख देंगे और यदि एल को यहाँ भी रख देंगे तो के का पड़ोसी हो जाता है। तो हमको के के यहाँ नहीं रखना, हम एल को यहाँ रख सकते हैं, यहाँ से के दूसरा है। और एन बचा दोस्तों, तो एन को हम यहाँ रखेंगे तो एल का पड़ोसी हो जाएगा, इसलिए एन को यहाँ रखेंगे ताकि के एल दोनों एल के पड़ोसी ना हो। अब बचा दोस्तों क्यू, तो क्यू को यहाँ बैठा देंगे। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं, एल के ठीक बाएं कौन है? एल के ठीक बाएं, एल के ठीक बाएं कौन है दोस्तों? तो एल के ठीक बाएं जे है, मतलब इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। एल का बाएं ये होगा दोस्तों, तो एल के बाएं इनमें से कोई नहीं। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।